नमस्कार, Nirman IAS में आपका स्वागत है। आज हम The Hindu में प्रकाशित लेख fire and laissez faire fix accountability to Surat tragedy के ऊपर चर्चा करेंगे। आइए देखते हैं संदर्भ क्या है। सूरत त्रासदी के लिए जवाबदेही तय की जानी चाहिए और अग्नि सुरक्षा प्रोटोकॉल को देशव्यापी स्तर पर लागू किया जाना चाहिए। आइए देखते हैं हालिया संदर्भ क्या है। सूरत के एक कोचिंग सेंटर में आग लगने से बच्चों समेत 22 युवाओं की मौत हो गई। भारत के स्मार्ट शहरों के सपने और शहरी अराजकता, प्रशासनिक उदासीनता और विनिर्माण की कमी की क्रूर वास्तविकता के बीच की खाई को इसने उजागर किया है। अपनी जान बचाने के लिए जलते भवन से छलांग लगाने वाले छात्रों की छवियां सार्वजनिक चेतना पर अंकित रहेंगी। कुछ किशोर परिसर के भीतरी आग की लपटों से घिर गए, जबकि कुछ भाग्यशाली अपनी जान बचाने में कामयाब रहे। ये युवा भारतीय लाइसे फेयर शहरीकरण की संस्कृति के नवीन शिकार हुए हैं। आइए देखते हैं अग्नि सुरक्षा की स्थिति क्या है। राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो के नवीन उपलब्ध आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2015 के दौरान सार्वजनिक और आवासीय भवनों में लगी आग से देश भर में 17,700 लोगों की मौतें हुई। इससे अग्नि सुरक्षा पर भारत का निराशाजनक रिकॉर्ड परिलक्षित हुआ। समय समय पर हाई प्रोफाइल मामले जैसे कि दिल्ली में उपहार अग्निकांड, जिसने सन उन्नीस सौ संतानवे में उनसठ लोगों की जान ले ली, और 2004 में तमिलनाडु के कुंभकोणम में आग से चौरानवे बच्चों की मौत ने देश को झकझोर दिया। प्रशासनिक मशीनरी और अधिकारियों की उदासीनता तथा भ्रष्टाचार ने और रिश्वत के बदले अपनी जिम्मेदारियों और संवेदनशीलता को ताक पर रखा। सूरत की इस घटना को एक दुर्भाग्यपूर्ण घटना नहीं माना जा सकता, क्योंकि बिल्डरों को जोखिम प्रबंधन हेतु नोटिस दिए जाने की सूचना है। सिविल सेवकों के अक्षम्य उदासीनता का प्रदर्शन किया है, क्योंकि पिछले वर्ष शहर के अन्य कोचिंग संस्थानों में दो मौतें हुई थी। इस त्रासदी से सबक लेते हुए सार्वजनिक भवनों की सुरक्षा की व्यापक समीक्षा होनी चाहिए थी, परंतु ऐसा नहीं किया गया। इस आपदा की जांच के लिए वाणिज्यिक भवन, आवास, कोचिंग केंद्र के लिए स्वीकृति मिलने के संदर्भ में शहरी नियोजन अधिकारियों की भूमिका की भी जांच होनी चाहिए। अग्नि आपदाओं पर न्यायपालिका को यह स्पष्ट निर्देश देना चाहिए कि भवन नियमों और अग्नि सुरक्षा के प्रवर्तन में कोई कमी नहीं हो तथा नियमों और कानूनों के साथ भ्रष्टाचार में शामिल अधिकारियों और अन्य लोगों को कड़ी सजा देने का प्रावधान न्यायालय को करना चाहिए। कुछ अधिकारियों को निलंबित करने और भवन मालिकों के खिलाफ मामला दर्ज करने के अलावा मंजूरी और प्रवर्तन से जुड़े अधिकारियों के साथ यथोचित सजा का प्रावधान सुनिश्चित किया जाना चाहिए। भवन निर्माताओं को सार्वजनिक भवनों के लिए अनिवार्य बीमा, अग्नि जोखिम और सार्वजनिक देयता के लिए नियमों में बदलाव की आवश्यकता है। भवन निर्माताओं को सुरक्षा के संदर्भ में न केवल कानूनों का बल्कि मानवीय संवेदना के पहलू को भी आत्मसात करना चाहिए। आइए देखते हैं सुझाव क्या है। भवन निर्माण मंजूरी के लिए अलग-अलग संस्थानों से एनओसी लेना पड़ता है, जैसे पर्यावरण विभाग, पुलिस विभाग, फायर विभाग इत्यादि। इन सभी प्रावधानों को सिंगल विंडो सिस्टम से नियंत्रित किए जाने की आवश्यकता है, जिससे न केवल मंजूरी लेने में आसानी होगी बल्कि सुरक्षा के आयामों को ज़्यादा प्रासंगिक बनाया जा सकता है।
सार्वजनिक भवनों के निरीक्षण और सुरक्षा बलों के कार्यों को अलग-अलग किया जाना आवश्यक है। म्युनिसिपल कॉरपोरेशन को अधिक ताकतवर बनाने की आवश्यकता है। आइए देखते हैं विशेष में क्या है। आज के विशेष में अग्नि आपदा प्रबंध से संबंधित दिशा निर्देश। ये दिशा निर्देश क्या है, आइए देखते हैं। प्रकृति में अनेक आपदा मानव गतिविधियों के कारण पैदा हो जाती है। इसके प्रबंधन हेतु निम्न उपाय किए जाने चाहिए। पहला, आग से बचने के लिए सुरक्षा नियमों का पूरी तरह पालन करना चाहिए और आग लगने पर बताए गए निकास के मार्ग को अवश्य याद रखना चाहिए। दूसरा, ज्वलनशील पदार्थों और रसायन को पूर्ण सावधानी से व्यवहार में लाएं और भंडारण का सावधानी पूर्वक प्रबंधन करें। तीसरा, घर में अग्निशमन यंत्र अवश्य रखना चाहिए और उसका प्रयोग करना भी मालूम होना चाहिए। चौथा, घर से बाहर जाते समय सावधानी पूर्वक बिजली और गैस के सभी उपकरणों को बंद कर देना चाहिए। पांचवा, एक ही सॉकेट में बहुत से प्लग नहीं लगाना चाहिए। छठा, पहुंच या प्रवेश मार्ग को भारी अलमारी या फर्नीचर से बाधित नहीं करना चाहिए। सातवां, आग लगने पर तुरंत ही फायर ब्रिगेड को फोन करना चाहिए। आठवां, धुएं से भरी जगह में पैरों और पेट के बल फर्श पर रेंग कर चलें, क्योंकि धुआं फर्श पर कम होता है। नौवां, खतरनाक पदार्थ जैसे पेंट, सॉल्वेंट, आसंजक, रसायन या गैस सिलेंडर का भंडारण अलग स्थान पर करें जो आग से बहुत दूर हो। दसवां, हमारे देश में दीपावली पर होने वाली आतिशबाजी आग का प्रमुख कारण है। उनका उपयोग सावधानी से और बड़ों के निरीक्षण में ही करें। आइए देखते हैं इस लेख से संबंधित मुख्य परीक्षा का प्रश्न क्या है। भारत में मानव जनित आपदा प्राकृतिक आपदा के समकक्ष भयावह परिणाम देने वाली होती है। इसके लिए भारत सरकार द्वारा उचित कानूनों और प्रावधानों की आवश्यकता है। वर्तमान संदर्भ के प्रकाश में आपदा प्रबंधन के लिए प्रशासनिक संरचना का विश्लेषण कीजिए तथा वर्तमान परिस्थितियों के अनुरूप नियमों और कानूनों में बदलाव पर सुझाव प्रस्तुत कीजिए। हमें उम्मीद है हमारा यह प्रयास आपके विभिन्न परीक्षाओं में मददगार साबित होंगे। हम भविष्य में भी इस प्रकार के टॉपिक लाते रहेंगे। Nirman IAS YouTube channel को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।